हाय एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत है आपका चैनल StudyJet में। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज कोर्ट झज्जर के अंदर क्लर्क की वैकेंसीज निकली हैं। आपकी ये वैकेंसीज जो हैं वो एडोक बेसिस पर हैं, तो जो भी इंटरेस्टेड कैंडिडेट हैं पूरी वीडियो देखना, आपका कोई भी डाउट नहीं बचेगा। फॉर्म किस प्रकार भरना है सारी डिटेल आपको इस वीडियो में प्रोवाइड करा दूंगा। तो देखिएगा, ये जो वैकेंसीज हैं आपकी एडोक बेसिस पर हैं, यानी कि जब तक कोई रेगुलर वैकेंसी नहीं फिलअप होती है तब तक आपको काम पर रखा जाएगा और एक प्रकार से आप डीसी रेट मान सकते हैं। तो ये जो वैकेंसी है आपकी Jhajjar Court के अंदर निकली है और क्लर्क की ये वैकेंसी है पच्चीस पाँच सौ आपको salary प्रोवाइड की जाएगी। और शुरुआत में यहाँ पर सिक्स मंथ के लिए बताया गया है, सिक्स मंथ के लिए रखा जाएगा। तो आप एक बार फॉर्म ज़रूर अप्लाई कर दें, लग जाओ, क्या पता छः महीने में आप और कोई दूसरी नौ पक्की नौकरी देख लो, या फिर आप क्या पता हटाए ही ना आपको पक्का भी कर दें, तो फॉर्म ज़रूर अप्लाई कर देना। टोटल तेरह वैकेंसीज़ हैं। जनरल की पाँच वैकेंसीज़ हैं, एससी की तीन, बीसीए की दो, बीसीबी की एक, एक्स सर्विसमैन की एक और पीडब्ल्यूडी की एक वैकेंसी है। आगे बात करें तो देखिएगा एजुकेशन क्वालिफिकेशन। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में आप कोई भी ग्रेजुएशन है आपके पास, बीए हो, बीएससी हो, बीकॉम, बीसीए, जो भी है आपके पास, तो आप अप्लाई कर सकते हैं इसके लिए। और आपको कंप्यूटर चलाना आना चाहिए। बाद में आपका जो रिज़ल्ट आता है तब सीपीटी कंप्यूटर टेस्ट के लिए भी आपका लिस्ट लगती है, तो कंप्यूटर चलाना, नॉर्मल कंप्यूटर चलाना आपको आना चाहिए। फिर एज लिमिट की बात करें तो अठारह से बयालीस साल के कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। एक जनवरी दो हज़ार चौबीस को आप अठारह से कम के या बयालीस साल से ज़्यादा के नहीं होने चाहिए। एज रिलैक्सेशन जो S C O B C category है, ई डब्ल्यू एस है, इनको पाँच साल का मिलता है, तो बयालीस पाँच सैंतालीस साल एज एज रिलैक्सेशन भी रहेगा आपका। फिर मोड ऑफ सिलेक्शन की बात करें तो देखिएगा, मोड ऑफ सिलेक्शन में आपका सौ नंबर का आपका एग्जाम रहेगा। सौ में आपके पचास नंबर की इंग्लिश आएगी, पचास नंबर का जीके आएगी, तो जिसमें आपके चालीस नंबर लेना अनिवार्य होगा और सौ में से चालीस नंबर तो पक्के आने ही चाहिए आपके। और तैंतीस परसेंट क्वालिफाई मार्क्स हैं, यानी कि पचास में सब्जेक्ट वाइज सब्जेक्ट वाइज आपके तैंतीस परसेंट नंबर भी आने चाहिए, तो ही आप क्वालिफाई माने जाओगे। फिर आपके बाद में देखो यहाँ पर बता दिया गया है कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट भी होगा इंग्लिश के अंदर, तीस वर्ड पर मिनट आपकी टाइपिंग स्पीड भी होनी चाहिए, तो यहाँ पर यही बता दिया है। तो ये है आपका सिलेक्शन प्रोसेस, जल्द ही आपका शेड्यूल भी डल जाएगा और तो अपनी तैयारी करिए, साथ साथ करते रहना। ग्यारह मार्च इसकी लास्ट डेट है और शाम पाँच बजे तक आपका जो फॉर्म है आप खुद से भी जाके Jhajjar Court के अंदर जमा करवा सकते हो या बाई पोस्ट आप भेज सकते हो। आगे बात करें तो यहाँ पर कुछ इंस्ट्रक्शन दी गई है और जो भी आप फॉर्म तैयार करें, जो भी आप लिफाफा आप तैयार करें, इनवेलप आप तैयार करें, तो उसके बाद ज़रूर लिख देना application for the post of clerk on ad hoc basis, ये लाइन ज़रूर लिख देना। और एड्रेस देख लीजिएगा, ये एड्रेस रहेगा आपका the district and session जज judicial court complex Gurugram road Jhajjar. इस एड्रेस पर आपको फॉर्म, जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो भेजना है।
अब बात करते हैं फॉर्म आपको किस प्रकार से भरना है। तो ये आपका फॉर्म रहेगा, आपको मेरे Telegram ग्रुप पे मिल जाएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा और चैनल को भी ज्वाइन ज़रूर कर लीजिएगा। देखिएगा, सबसे पहले आपको यहाँ पर अपनी जो भी रिसेंट फ़ोटोग्राफ है वो फ़ोटो पेस्ट करनी है और उस पर ऐसे क्रॉस में साइन ज़रूर कर देना, यानी कि अटेस्टेड ज़रूर कर देना उसको, नहीं तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाता है। फिर यहाँ पर अपना नाम लिख देना है, फिर यहाँ पर फादर हस्बैंड नेम जो भी है आपका, मेल फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं इसके लिए, तो फादर हस्बैंड नेम जो भी है आपका वो लिख देना। डेट ऑफ बर्थ आपकी बता देनी है, जेंडर आपका मेल या फीमेल, कैटेगरी कौन सी है आपकी category, general, S C, E W S, O B C जो भी है आपकी वो बता देनी है। फिर वो अटैच प्रूफ तो उसकी सर्टिफिकेट भी लगानी है साथ में। एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपकी कितने पढ़े लिखे हैं तो वो बता देना है। एक्सपीरियंस, कोई कलर का एक्सपीरियंस है आपके पास वो बता देना है। और यहाँ पर एड्रेस आ जाएगा, एड्रेस बता देना है। फिर आगे नेशनलिटी इंडियन हो जाएगी, कॉन्टैक्ट नंबर और ईमेल आईडी दोनों बता देनी है आपको। यहाँ पर अपनी साइन, यहाँ पर अपनी डेट डाल देनी है किस तारीख को फॉर्म भर रहे हैं। यहाँ पर प्लेस डाल लेना है कौन सी जगह से आप फॉर्म भर रहे हैं। अब डॉक्यूमेंट देख लीजिएगा कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लेने हैं आपको। सबसे पहले आपको आपकी टेंथ की सर्टिफिकेट, फिर ग्रेजुएशन, फिर ग्रेजुएशन के बाद आपकी डोमिसाइल हरियाणा की, अगर बाहर के हैं तो बाहर के जो अदर स्टेट के हैं तो वो डोमिसाइल लगानी है। फिर आपकी कास्ट सर्टिफिकेट हो जाएगी। कास्ट सर्टिफिकेट के बाद आप अपना आधार कार्ड एक फ़ोटोकॉपी और फैमिली आईडी की फ़ोटोकॉपी आप लगाना चाहें तो लगा सकते हैं। ये डॉक्यूमेंट्स आपको लगाने हैं, सारे सेल्फ अटेस्टेड लगाने हैं और इन्वलप के अंदर डाल के, और एड्रेस मैं बता चुका हूँ, उस एड्रेस पर आपको भेजना है। एक बार एड्रेस फिर से बता दिखा देता हूँ मैं आपको, यहाँ पर ये रहा, इस एड्रेस पर आपको जो फॉर्म है वो भेज देना है और बाहर लिफाफे के ये ज़रूर लिख देना, application for the post of clerk on ad hoc basis. तो ये थी कंप्लीट जानकारी, उम्मीद करता हूँ कोई डाउट नहीं बचा होगा। अभी भी डाउट हो कमेंट सेक्शन में पूछ लेना, वीडियो को शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट इस प्रकार के अपडेट में, धन्यवाद।